हेलो फ्रेंड्स, आज हम आपके साथ Chicken Changezi की रेसिपी शेयर करने जा रहे हैं। ये एक शाही डिश है। जब आपके घर में दावत हो या कुछ स्पेशल बनाने का मन हो तो इसे ज़रूर ट्राई करें। ये बहुत ही टेस्टी और लजीज बनता है। इसे खाकर आपके मेहमान, गेस्ट या फिर घर वाले आपकी तारीफ़ किए बगैर नहीं रह पाएँगे। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए हमने 750 gram chicken लिया है, जिसे पहले धो लिया है। दो मीडियम टमाटरों का पेस्ट बनाया है। एक कप मिल्क लिया है। एक टेबलस्पून कसूरी मेथी, एक टीस्पून नमक, एक नींबू का रस, एक टेबलस्पून धनिया पाउडर, दो table spoon ginger garlic paste, आधा टेबलस्पून लाल मिर्च लिया है, एक टीस्पून chaat masala, एक टीस्पून garam Masala, दस बारह काजू लिया है, चार टेबलस्पून दही लिया है, चार टेबलस्पून फ्रेश Malai ली है, आप इसकी जगह क्रीम भी ले सकते हैं। दो मीडियम साइज़ की प्याज को स्लाइसेस में काटा है, दो हरी मिर्च ली है, दो मुट्ठी हरा धनिया लिया है, चार पाँच tbsp oil लगेगा। सबसे पहले चिकन को मैरिनेट करेंगे। आधा नमक हम अभी डालेंगे और आधा हम ग्रेवी के लिए रखेंगे। नींबू का रस पूरा डालेंगे, दही पूरी डाल देंगे इसमें। आधा ginger garlic paste अभी यूज़ करेंगे, आधा ग्रेवी में यूज़ करेंगे। सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लें। इसे आधे घंटे के लिए मैरिनेशन को रखेंगे। आधा घंटा हो गया है, अब हम इसे फ्राई कर लेते हैं। कढ़ाई में हमने एक टेबल स्पून तेल डाला है और इसमें चिकन को डालकर इसे हाई फ्लेम पर भूनेंगे। इसमें हमें पानी नहीं ऐड करना है। देखिए इसमें से अपना पानी खुद निकला है। इसे भूनने में मुझे पाँच छः मिनट लगा। देखिए ये भुन गया है। अब हम दूसरी तरफ एक पैन चढ़ाएंगे और उसमें तीन tbsp तेल डालेंगे। तेल गरम हो जाए तो हम इसमें प्याज और काजू डालकर इसे फ्राई करेंगे गोल्डन ब्राउन होने तक।
देखिए, प्याज गोल्डन ब्राउन हो गई है। इसे फ्राई होने में छः सात मिनट लगा। अब ये ठंडी हो जाए तो हम इसका फाइन पेस्ट बनाएंगे। अब इसी कढ़ाई में हम डालेंगे ginger garlic paste जो हमने बचाया हुआ था। इसे दो मिनट फ्राई करेंगे। अब इसमें ऐड करेंगे tomato प्यूरी। इसे भी दो मिनट पका लेते हैं। अब इसमें डालेंगे धनिया पाउडर, लाल मिर्च, नमक। अब इसे तीन चार मिनट तक भूनेंगे। देखिए, हमने इसे भून लिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे दूध। इसे हमें तब तक पकाना है जब तक ये गाढ़ा नहीं हो जाता। देखिए, ये गाढ़ा हो रहा है। अब हम इसमें ऐड करेंगे chaat masala, garam Masala. थोड़ी देर इसे ही पका लें। देखिए, ऑयल सरफेस पे आ गया है। अब इसमें डालेंगे Malai. आप fresh cream भी डाल सकते हैं इसकी जगह। और ये प्याज और काजू का पेस्ट डालेंगे। अब इन सब के साथ हम इसे भी भूनेंगे। करीब तीन चार मिनट तक इसे हमें भूनना है। ये देखिए, इसे भूनते हुए पाँच मिनट के करीब हो गया है। अच्छे से ये पक गया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे चिकन जो हमने फ्राई करके रखा हुआ था। इसके साथ इसे भी दो मिनट तक भून लेंगे। फ्लेम को हाई रखेंगे। ये चिकन को हमने भून लिया है दो तीन मिनट तक। अब इसमें डालेंगे कसूरी मेथी। हाथों से क्रश करके डालें। इसमें कसूरी मेथी का फ्लेवर बहुत अच्छा लगता है। इसे भी मिक्स कर लें। चिकन अच्छे से भुन गया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे एक कप पानी। इसे मिक्स कर लें और एक उबाल आ जाए तो हम इसको लिड से कवर करके लो फ्लेम पर 15-20 मिनट तक पकाएंगे ताकि चिकन अच्छे से गल जाए।
इसको पकते हुए 20 minute के करीब हो गया है। अब हम इसे चेक करते हैं। खुशबू बहुत अच्छी आ रही है और चिकन हमारा गल भी गया है। ये ऑलमोस्ट तैयार है। अब हम इसे हरी मिर्च और हरा धनिया से गार्निश करेंगे और डिश आउट करके दिखाते हैं। ये देखिए एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल चिकन चंगेज़ी तैयार है। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें, जिससे आपको मेरी कोई भी लेटेस्ट नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले।